हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? आई होप आप बहुत अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे। तो आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ चिली पनीर की रेसिपी। तो वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आप लोग एक लाइक कर दीजिए और जो मेरे नए फ्रेंड्स मुझसे जुड़े हों वो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आने वाली नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुँचे। तो अभी कर लेते हैं वीडियो को स्टार्ट। यहाँ पे ले लिया है मैंने चार टमाटर और एक मोटी शिमला मिर्च को मैंने काट लिया है मोटे मोटे टुकड़ों में। यहाँ पे दो प्याज काट ली हैं, उनको भी मैंने मोटे मोटे टुकड़ों में काट लिया है और चार लहसुन की कलियाँ ले ली हैं और साथ में मैंने एक मोटा प्याज थोड़ा बारीक करके कट कर लिया है। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पे कटोरी में एक दही ले लिया है और इसमें मैं डालने वाली हूँ ये एक चम्मच बेसन। यहाँ पे एक चम्मच डालूँगी मैं लाल मिर्च और यहाँ पे दो चम्मच डालूँगी मैं पिसा हुआ धनिया और बस इन सभी चीज़ों को मैं एक साथ मिक्स कर लूँगी और फिर आगे का प्रोसेस करते हैं। तो ये देखिए यहाँ पे सारी चीज़ें मैंने मिक्स कर ली हैं, दही को अच्छे से फेंट लिया है। तो चलिए अब चलते हैं कढ़ाई की तरफ। यहाँ पे मैंने रख दिया कढ़ाई, इसमें डाल दिया है तेल। तो अभी हम सबसे पहले जो हमने शिमला मिर्च और प्याज को मोटा मोटा करके कट किया था चौकोर टुकड़ों में, उसको हम फ्राई कर लेंगे। और इनको बहुत ज़्यादा फ्राई हमें नहीं करना है, बस हल्का सा ही फ्राई करना है, क्रंच इनके अंदर रहना चाहिए। तो यहाँ पे मेरे शिमला मिर्च और प्याज हो चुके हैं, अब इनको मैं निकाल लेती हूँ। अब उसी कढ़ाई में मैंने थोड़ा सा तेल और डाल दिया है और उसमें डाल दिया जीरा और दो तीन लौंग डाल दिए हैं, दो तीन काली मिर्च डाल दी हैं। आप लोगों के पास और भी खड़े मसाले हों तो आप लोग वो भी डाल सकते हैं, लेकिन मेरे घर में छोटे बच्चे हैं तो मैं ज़्यादा खड़े मसाले नहीं डालती हूँ, मेरे बच्चों को पसंद नहीं आते हैं। उसके बाद में जो कटी हुई प्याज थी वो मैंने इसमें डाल दी है, इसको ब्राउन हो, होने तक पका लूँगी। तो यहाँ पे प्याज मेरी ब्राउन हो चुकी है। अभी मैं इसमें एक चम्मच देगी मिर्च डाल रही हूँ, जिससे हमारे पनीर का बहुत अच्छा कलर आए। तो यहाँ पे मैंने दही और जो मसालों का पेस्ट बना कर रखा था उसको मैं इसमें डाल दूँगी और बस इसको भी हमें अच्छे से भून लेना है। और इसी स्टेज पर मैंने इसमें हल्दी भी डाल दी थी, जो कि क्लिप मिस हो चुकी है। तो दही वाला पेस्ट भी हमारा अच्छे से हो चुका है, तेल छोड़ दिया है। अभी हम इसमें डाल देंगे जो मैंने चार टमाटर लिए थे और लहसुन लिया था, अदरक, ये सारी चीज़ें इनका भी मैंने पेस्ट बना लिया है। अभी मैं उस पेस्ट को इसमें डाल दूँगी और डाल के इसको भी अच्छे से मिक्स कर लूँगी और इसको भी कुछ देर के लिए भुनने के लिए छोड़ देना ताकि अच्छे से अपना कलर छोड़ दे। तो यहाँ पे ले लिया है मैंने ढाई सौ ग्राम पनीर। इतने हमारा मसाला भुन रहा है, इतने हम अपने पनीर को कट कर लेते हैं। तो ये देखिए हमारा मसाला भी भुन चुका था और यहाँ पे मैंने डाल दिया कस्तूरी मेथी और बस इसको मुझे कुछ सेकंड के लिए और होने देना है ताकि अच्छे से हमारा मसाला भुन जाए।
तो ये देखिए कितने अच्छे से हमारे मसाले पर कलर आ चुका है। अभी हमें इसमें डालने हैं जो हमने शिमला मिर्च और प्याज को फ्राई करके रखा था, वो मैंने इसमें डाल दी है और इसके बाद मैं डाल दूँगी पनीर। और चिली पनीर बनाने के लिए आप लोग पनीर के मोटे मोटे पीस ही काटना। तो इसको मैंने डाल दिया है और अभी इसको थोड़ा सा मिक्स कर लूँगी, थोड़ा सा पानी डाल दूँगी ताकि ये थोड़ा सा अच्छा हो जाए। और मैंने नमक नहीं डाला था, नमक डाल दिया है। तो अभी हमारी सब्ज़ी बनकर हो चुकी है तैयार चिली पनीर की। तो ये देखिए अभी मैं आपको सर्व करके दिखा रही हूँ कितनी टेस्टी लग रही है ना। तो अगर आपको आज की रेसिपी अच्छी लगी हो तो एक लाइक कर देना, जो भी चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना। तो फिर मिलते हैं एक अच्छी सी वीडियो के साथ, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।